ए INDIA NEWS में आपका हार्दिक स्वागत है। आज जानते हैं लैंडर पर सोने की चादर की साइंस क्या है। चंद्रयान ट्वेंटी थ्री लैंडर की तस्वीर देखते हैं तो मन में एक सवाल आता है, इसके ऊपर चमकीली सुनहरी पन्नी जैसी चीज क्या है? इसे लैंडर के ऊपर लपेटने से क्या फायदा है? आइए जानते हैं। फिजिक्स में हमने इंसुलेटर शब्द सुना है। कोई भी ऐसी चीज या उपकरण या तत्व जिसके आर पार ऊष्मा या किसी भी दूसरी तरह की एनर्जी ना आ सकती है ना जा सकती है। आप इसे कुचालक या नॉन कंडक्टर भी कह सकते हैं। स्पेसक्राफ्ट या किसी सैटेलाइट पर पन्नी जैसी दिखने वाली ये चीज़ असल में मल्टी लेयर इंसुलेशन एमएलआई है। ये मल्टी लेयर इंसुलेशन यानी एमएलआई कई सारी रिफ्लेक्टिव फिल्म्स का बना होता है जो बहुत हल्की होती हैं और इनकी मोटाई अलग-अलग होती है। एमएलआई की सभी लेयर्स सामान्य तौर पर पॉलीमाइड या पॉलिएस्टर, एक तरह की प्लास्टिक की बनी होती हैं और इन लेयर्स पर एल्यूमिनियम की कोटिंग भी होती है। प्लास्टिक, एल्यूमिनियम और बाकी लेयर्स में कौन कितनी पतली या मोटी है, किस अनुपात में इनका इस्तेमाल किया गया है, ये इस बात पर निर्भर करता है कि सैटेलाइट या स्पेसक्राफ्ट किस तरह के ऑर्बिट में चक्कर लगाएगा। एमएलआई को इस स्पेसक्राफ्ट में लगे किस टाइप के इंस्ट्रूमेंट्स को प्रोटेक्ट करना है और इस पर सूरज की कितनी रोशनी पड़ेगी। विक्रम लैंडर के ऊपर जो सुनहरी पीली शीट या किसी और स्पेसक्राफ्ट की सिल्वर कलर की शीट अक्सर एल्यूमिनियम कोटेड पॉलीमाइड की सिंगल लेयर होती है। इसमें एल्यूमिनियम अंदर की तरफ होता है और बाहर की तरफ के सुनहरे रंग की वजह से ऐसा लगता है कि इसे सोने की शीट से कवर किया गया है। इस सुनहरी चादर का इस्तेमाल क्या है? सैटेलाइट या किसी स्पेसक्राफ्ट पर लपेटे गए इस एमएलआई का सबसे खास इस्तेमाल है थर्मल कंट्रोल। स्पेस में बहुत कम या बहुत ज़्यादा तापमान हो सकता है। कोई स्पेसक्राफ्ट किस ऑर्बिट में है, इस पर निर्भर करता है कि उसे किस तापमान का सामना करना पड़ेगा। किसी ऑर्बिट में माइनस टू हंड्रेड डिग्री फ़ारेनहाइट तो किसी दूसरे ऑर्बिट में 300 डिग्री फ़ारेनहाइट तक गर्मी हो सकती है। ऐसे में एमएलआई किसी ऑर्बिट में चक्कर लगा रहे स्पेसक्राफ्ट के टेम्परेचर को संतुलित रखते हुए इसमें लगे उपकरणों को प्रोटेक्ट करता है। दूसरा, इसके हीट इंसुलेशन के फीचर का फ़ायदा ये भी है कि ये स्पेसक्राफ्ट के अंदर के तापमान को भी बचा कर रखता है। माने अगर स्पेसक्राफ्ट किसी बहुत ठंडे इलाके, मिसाल के लिए जहां पर पृथ्वी की छाया पड़ रही हो और सूरज की रोशनी का एक कतरा भी ना पहुंच रहा हो, में है तो भी इसके उपकरण भीषण ठंड के चलते खराब होने से बच जाते हैं। ये फायदे बोनस में हैं। चांद को छूते वक्त लैंडर को चांद की धूल से बचाना होगा, एमएलआई वहां भी काम आएगा। इसके सेंसर और बाकी छोटे-छोटे लेकिन ज़रूरी उपकरण धूल से खराब नहीं होंगे।
एक और सवाल आपके मन में होगा, अगर ढकना ही है तो गोल्ड की ही परत क्यों? असल में पूरे स्पेसक्राफ्ट या सैटेलाइट पर सोने की परत का इस्तेमाल नहीं किया जाता। इसके कुछ ही ज़रूरी हिस्सों को एमएलआई से ढका जाता है। स्पेस में सोने की कोटिंग वाली फिल्म्स के कई फ़ायदे हैं। स्पेस में सनलाइट के रेडिएशन के अलावा भी कई तरह के रेडिएशन होते हैं। सोना स्पेसक्राफ्ट को एक्सरे, अल्ट्रावायलेट रे जैसे रेडिएशन के चलते होने वाले कोरोजन, जंग लगना से बचाता है।